हेलो दोस्तों, मैं हूं आरती और आपके सामने फिर से हाजिर हूं आज की इम्पोर्टेंट न्यूज़ को लेकर के, जो आपके एग्जाम्स के हिसाब से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप जो है इन अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में पढ़ते रहते होंगे, भारत के संबंध कनाडा के साथ कैसे हैं, अमेरिका के साथ कैसे हैं, अलग-अलग देशों के साथ कैसे हैं, ठीक है। तो इसमें एक सबसे बड़ा मुद्दा रहता है कि भारतीय व्यक्ति मतलब भारतीय लोग, जिसमें ज़्यादातर स्टूडेंट्स होते हैं, अलग-अलग देशों में पढ़ने के लिए जाते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो लोग जाते हैं कनाडा जाते हैं। और कनाडा में ज़्यादातर लोग कहाँ से जाते हैं, तो पंजाब हरियाणा के लोग जो है कनाडा में ज़्यादा जाते हैं, स्टूडेंट वीज़ा लगाते हैं, फिर वहाँ पे काम भी करते हैं, पढ़ाई भी करते हैं। उसके अलावा आप ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, अलग-अलग रा-, अलग-अलग देशों में जो है भारत के लोग जाकर रहते हैं। काफ़ी टाइम से ऐसा देखने में आ रहा है कि कनाडा जो है अपने वहाँ पर अप्रवासी जो लोग होते हैं, जो बाहर से आते हैं वहाँ पर रहने के लिए, उनको लेकर के नियम कानूनों में लगातार बदलाव कर रहा है। उसी का एक उदाहरण हम आज देखने को मिल-, आज देखने वाले हैं, जिसमें जो है चर्चा में ये आया है कि जो कनाडा, अ, के जो मुख्य, अ, मतलब राजनीतिक अधिकारी हैं, उन्होंने घोषणा की है कि यहाँ पे जनसंख्या कंट्रोल करने के लिए, जो जनसंख्या वृद्धि हो रही है उसको नियंत्रित करने के लिए जो वीज़ा की जो सं-, संख्या है वो कम करने वाले हैं, ठीक है। तो हम क्या-क्या समस्याएं हैं जनसंख्या वृद्धि के कारण कनाडा में, जिसकी वजह से उनको ऐसे फैसले लेने पड़ रहे हैं, वो भी हम देखेंगे। और राजनीतिक, प्रशासनिक, आर्थिक, सामाजिक जो भी कारण इसके पीछे हैं ये फैसला लेने के, वो भी हम यहाँ पे देखेंगे। साथ में हम देखेंगे कि इस फैसले से भारत पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है और इस फैसले से सच में कनाडा को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा, इसकी भी हम चर्चा यहाँ पर करने वाले हैं। तो देखो हेडलाइन क्या है, अब कम भारतीय जा पाएंगे कनाडा, ये एक तरीके से आपकी हेडलाइन हो सकती है। उसके पहले हम थोड़ा देख लेते हैं कि दिवाली में हमारी जो, अ, संस्थान है Sanskriti IAS आपको क्या ऑफर दे रही है। तो अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो आपको जो है foundation batch pre plus mains, जिसमें आपका सब कुछ कवर कराया जाएगा, पचास प्रतिशत छूट के बाद मात्र साठ हज़ार में मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप जो है यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी पीसीएस का फाउंडेशन कोर्स जो है सत्तर प्रतिशत छूट के बाद आपको जो है तीस हज़ार रुपये में मिल जाएगा। इसके अलावा हमारे पास जो है UP PCS, RAS, MPPSC, BPSC, UPPCS का RO, ARO, NCERT course और टेस्ट सीरीज, ये सारी चीज़ें उपलब्ध हैं। जो ऑफ़र हमारा है सिर्फ और सिर्फ छब्बीस अक्टूबर से दो नवंबर तक रहने वाला है। तो अगर आप या आपके दोस्तों में से कोई भी इस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं तो इस ऑफ़र का लाभ ज़रूर उठाएं। यहाँ पर नंबर, नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर कॉल करके आप सारी जानकारी इकट्ठा कर सकते हो। इंस्टाग्राम देख देख के वो लंबर, लंबर वाला याद है ना, लंबर तो नहीं दूंगी मैं, जो इंस्टाग्राम पे कोई महिला है वो ऐसे बोलती रहती है, उसके रील्स बड़े चलते हैं, तो कुछ वैसे ही प्रोनाउंसिएशन निकल रहा है। तो हम आते हैं हमारी न्यूज़ पर। देखो क्या लिखा है, चर्चा में क्यों है, पहले देखते हैं कि ये न्यूज़ इतनी चर्चा में क्यों है। चर्चा में तो वैसे भी है कनाडा में लेकर के, जो अलगाववादी या फिर आप खालिस्तानी हैं उनको लेकर जो वहाँ पे मोर्चे निकाले जा रहे हैं, चर्चा हो रही है। एक मैंने आर्टिकल आपको पढ़ाया भी है विकास यादव जी के बारे में कि उन पर जो है एफबीआई के द्वारा आरोप लगाया गया है कि वो रॉ एजेंट है और वहाँ पे उन्होंने एक खालिस्तानी नेता की हत्या करने की साजिश रची थी। तो ये आर्टिकल तो चल ही रहे हैं। इसके अलावा जो है अब बात हमारी आगे अप्रवासी जो लोग हैं जो कनाडा में जाकर के रोजगार के लिए या शिक्षा के लिए जिस किसी चीज़ के लिए भी रहते हैं उनको जो है समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। क्या लिखा है, कनाडा में जनसंख्या वृद्धि को रोकने, उन्होंने जो रीज़न दिया है इसका बोला है कि हम जनसंख्या वृद्धि को रोकने के लिए नए अप्रवासियों की संख्या में बड़ी कटौती करने वाले हैं। मतलब क्या है, अब जो लोग नए जो लोग हैं चाहे वो भारत से हों, अफ्रीका से हों या फिर किसी भी एशियन कंट्री से हों, वहाँ पे जो है कम जा पाएंगे। मान लो किसी मतलब मान लो कनाडा पहले जो है दस हज़ार वीज़ा जारी करता था, अब जो है पाँच हज़ार ही वीज़ा जारी कर रहा है। इसका मतलब है पाँच हज़ार लोग जा पाएँ तो वीज़ा जारी करने की जो संख्या है, लिमिट है, वो कम कर देंगे। अब यहाँ पर इस न्यूज से संबंधित हम कुछ मुख्य बिंदुओं पर भी चर्चा कर लेते हैं। क्या लिखा हुआ है, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि वो अपनी जनसंख्या को स्थिर लाना चाहते हैं ताकि जो स्वास्थ्य सुविधाएं हैं, आवास की सबसे बड़ी समस्या जो अब कनाडा में देखने को मिल रही है, जनसंख्या इतनी बढ़ गई। मतलब देखो कोई कंट्री है जैसे भारत है, भारत जो योजनाएं बनाता है, आवास बनवाता है, पानी बिजली की सुविधा जो है, उसको पता है कि मेरे देश की जनसंख्या 140 करोड़ है, लेकिन अब 50 करोड़ बाहर से आके रहने लग जाएं तो यही जो चीज़ें हैं ना, छोटी छोटी बेसिक नीड्स हैं, वो कम पड़ने लगेंगी लोगों को। तो वहाँ पे क्या हुआ है, सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हुई है आवास की, लोगों को रहने के वहाँ पे घर मिल नहीं रहे, मिल रहे हैं तो इतनी ऊंची कीमत पर मिल रहे हैं कि आपके जो तो रेट सुन करके दिमाग ख़राब हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे बड़ी स्वास्थ्य और आवास की सुविधाएं, सामाजिक सेवाएं जो सरकार देती है उन पर निवेश नहीं कर पा रही है। क्यों? कि जब सामाजिक अब सरकार के अंदर ये रहता है कि मैं योजनाएं जारी करूंगा, ज़्यादातर लोग आधे बाहर के हैं जो इन योजनाओं का फ़ायदा उठाने वाले हैं, तो इस चीज़ को भी लागू करने के लिए साथ में अगले साल कम अप्रवासियों को वीज़ा जारी किया जाएगा। जाहिर सी बात है, हमें पता चल रहा है उनकी इस घोषणा से इमिग्रेशन के टारगेट में बड़ी कटौती की जाएगी। माना जाता है कि कनाडा बहुत ज़्यादा खुले दिल वाला देश रहा है इससे पहले, सबसे ज़्यादा अगर लोग जाकर रहते हैं किसी जगह पर तो वो कनाडा में ही है। ठीक है, तो अब यहाँ पर चीज़ें जो है अलग दिखाई दे रही हैं। अगर हम बात करें कि क्या इसका जो रीज़न है, क्या कोई राजनीतिक पहलू है, तो कुछ लोगों का मानना है कि हाँ, राजनीतिक पहलू भी इसका एक रीज़न हो सकता है। क्यों, क्या लिखा हुआ है, कनाडा में अगले साल चुनाव होने वाले हैं, जस्टिन ट्रूडो की पार्टी की लोकप्रियता कम हो रही है। विपक्ष के नेता पियर पालिएवरे की कंजर्वेटिव पार्टी हाल के मतदान में ट्रूडो की लिबरल पार्टी से अच्छा प्रदर्शन किया है, पछाड़ दिया है इनकी पार्टी को। साथ में जो है डोनाल्ड ट्रंप का भी यहाँ पे स्टेटमेंट आया है कि क्या है, अब जस्टिन ट्रूडो भी अमेरिका की सीमाओं को बंद कर रहे हैं, ऐसा स्टेटमेंट उन्होंने भी दिया है। अब यहाँ पे देखो लिखा है क्या, अगले साल चुनाव होने वाले हैं, इसकी वजह से जो है ऐसी घोषणा की जा रही है। और यहाँ पे मानना भी है लोगों को कि अगर चार चार कनाडा के लोगों से आप बात करेंगे तो एक ऐसा व्यक्ति आपको ज़रूर मिलेगा जो बोलेगा कि बाहर से लोग आकर के यहाँ पर जो है समस्या खड़ी कर रहे हैं। लोगों की ऐसी मानसिकता वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। अब बात करें कि कनाडा की जनसंख्या जिसको कम करने की बात की जा रही है, आखिरकार क्या बढ़ी है, कितनी बढ़ गई है, तो देखो लिखा है कनाडा की जनसंख्या 2023 से 2024 में 3.2% की दर से बढ़ी है। 1957 के बाद ये सबसे ज़्यादा बढ़ने वाली रेट देखी गई, इतनी कभी नहीं बढ़ी है, ठीक है। 2023 के आखिरी तिमाही में अप्रवासियों की संख्या में तीन लाख बारह हजार सात सौ अट्ठावन की वृद्धि हुई। मतलब क्या है, 2023 की आखिरी तिमाही मतलब छः महीने के बाद जो है सातवां महीना स्टार्ट जब हुआ, उसमें देखा जा रहा है कि इतने सारे लोग, लगभग तीन लाख बारह हजार सात सौ अट्ठावन लोग वहां पे आके हाजिर हो गए। अगला है 2025 और 2026 में पचास हजार नए स्थानीय निवासियों को देश में बसाने की योजना बनाई गई थी, ये पहले पहले। लेकिन अगर अब हम बात करें तो अब देखो इसकी संख्या लगभग 2023 में तीन लाख पचानवे, छब्बीस में तीन लाख अस्सी हजार, सत्ताईस में तीन लाख पैंसठ हजार, ठीक है। पहले दो हज़ार पचास, दो हज़ार पच्चीस में ही इनकी थी कि पचास हज़ार लेकर आएंगे, सॉरी पाँच लाख, सॉरी पाँच लाख, ठीक है, पाँच लाख लेकर के आएंगे, लेकिन क्या है अब चार लाख भी यहाँ पर संख्या नहीं पहुँच रही है। अब यहाँ पे देखो और भी रिपोर्ट्स हैं। स्टैटिक स्टैटिस्टिक कनाडा ने कहा है कि 2021 तक ज़्यादातर प्रवासी एशिया और मध्य पूर्वी, मध्य पूर्वी एशिया से आए, मध्य पूर्व से आए हैं और अफ्रीका से आने वाले लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है, ठीक है। अब यहाँ पे बा, बहुत बात किया तो बोला है जितने भी अप्रवासी यहाँ पे एक चौथाई जो ऐसे हैं जो भारत में जन्मे हैं। मिलर ने भविष्यवाणी की है कि अप्रवासन में कटौती घरों के सप्लाई के अंतर को यहाँ पे ठीक कर देगी। जो मैं आपको बोला कि सबसे ज़्यादा बड़ी समस्या वहाँ पे कनाडा में है कि घर नहीं उपलब्ध हैं। जो घर उपलब्ध भी हैं उनकी जो है कीमत इतनी ज़्यादा है कि वो अपने आप में बहुत सब बड़ी समस्या है। फिर लिखा है 2027 तक इतने कम घरों की जरूरत पड़ेगी। जब लोग वहाँ जाएंगे ही नहीं, जब यहाँ से लोग जाते हैं वहाँ तो डिमांड होती है घरों की, वरना वहाँ की जनसंख्या तो ऐसी ही वृद्ध जनसंख्या है, कार्यशील जनसंख्या नहीं है। अभी मैं आपको इसके बारे में आगे पढ़ाऊंगी। फिर देखो क्या लिखा है, भारतीयों पर अगर बात करें कितना असर या क्या असर होने वाला है, तो देखो यहाँ पे 2023 में करीब नौ साल नौ लाख अंतर्राष्ट्रीय छात्र कनाडा में पढ़ाई कर, जिसका 40% जो है भारतीय थे। टोटल वहाँ पर जितने पढ़ाई करने वाले छात्र थे उसका 40% जो है भारतीय थे। चार फीसदी यहाँ पर गिरावट आई है हर साल। पिछले साल की तुलना में जो है अगर बात करें 2023 में तो लगभग चार फीसदी वीज़ा की गिरावट आई। 2022 के मुकाबले पिछले साल की चौथी तिमाही में 86 फीसदी कम छात्र वीज़ा जारी हुए। जो स्टूडेंट वीज़ा होते हैं ना, उनकी जारी करने की रेट भी यहाँ पे कम कर दी गई, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ से लोग जो है वहाँ पे पढ़ने जाते हैं और ज़्यादातर उनकी पढ़ाई ऑनलाइन होती है और क्लासेस भी वीकली चलती हैं कि हफ्ते में दो दिन चलेंगे, बाकी दिन आप फ्री हो। और कनाडा में ये सुविधा है कि आप जो है दिन में चार घंटे तीन घंटे काम करोगे तो आपको उसके हिसाब से पेमेंट मिल जाता है, ठीक है, जो कि ये सुविधा आपको भारत में देखने को बहुत कम मिलेगी, ठीक है। आगे क्या लिखा है, 2022 की चौथी तिमाही में इतने वीज़ा जारी किए गए, 2023 में मात्र 14,910 वीज़ा ही जारी किए गए। तो लगातार जो है इनकी संख्या कम हो रही। अब अब बात करते हैं कि ठीक है वहाँ के प्रधानमंत्री ने घोषणा कर दी, लेकिन क्या वहाँ के सारे लोगों का मानना यही है कि इससे फ़ायदा होगा? कुछ लोगों का मानना कुछ और भी यहाँ पे बता रहा है। देखो यहाँ पे बात करें कि कनाडा पर क्या असर पड़ेगा, तो कनाडाई चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने चेतावनी दी है कि अप्रवासन कनाडा के लिए कामगारों की वृद्धि का एकमात्र स्रोत है। वहाँ पे जो लोग हैं वृद्धावस्था में हैं, ज़्यादातर रिटायरमेंट वाले लोग हैं, काम करने के लिए वहाँ पे लोग नहीं हैं। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर आप उनको आने से मना कर देंगे या जनसंख्या कम कर देंगे तो जो लोग चाहते हैं कि हमारे यहाँ पर लोग काम करने आए, उनके लिए काम करने वाले लोगों को खोजना मुश्किल हो जाएगा। नौकरीदाता जो है वहाँ पे जो नौकरी देना चाहते हैं उनको समस्या हो जाएगी। और यहाँ पे बोला गया है कि ज़्यादातर जो जनसंख्या यहाँ से जाके वहाँ रहती है तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको रोजगार, मतलब वो सिर्फ आपके लिए काम कर रही है, ना ही आपने उनकी शिक्षा में खर्च किया है, ना ही स्वास्थ्य में खर्च किया है। बिल्कुल बना बनाया पेड़ आपको मिल गया, आपको सिर्फ और सिर्फ उससे फल तोड़ने हैं, वही वाला काम यहाँ पे। और जैसा आपको बिहार के बारे में मैंने बताया था, सॉरी बिहार के बारे में नहीं, साउथ दक्षिण भारत के बारे में बताया था, ठीक है, कि वहाँ की जनसंख्या कम हो रही है और यहाँ पे जो समस्या जनसंख्या बढ़ रही है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो उनके लिए कनाडा की जनसंख्या की बात करें तो उनकी जनसंख्या उनके काम क्यों नहीं आ सकती, क्यों लिखा है कनाडा की जनसंख्या उम्र दराज है, ज़्यादातर जो है बूढ़ी मतलब वृद्ध जनसंख्या है। प्रजनन दरें कम है क्योंकि वहाँ पे लोग वर्कोहॉलिक हैं, काम करना पसंद करते हैं, मतलब युगल जीवन मतलब शादीशुदा जीवन, फिर बच्चे पैदा करना, उसमें चीज़ें उसमें जो है लोग इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं। बेबी बूमर यानी 60 और 70 के दशक में जन्मी पीढ़ी रिटायर हो रही है और इसलिए जो है वहाँ पे काम करने वाले लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, तो लोग जो है कहाँ से लेकर के आएंगे, तो ये समस्या आगे चलकर देखने को इनको मिल सकती है। तो ये रहा हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने डिस्कस किया कि अगर कनाडा जो है वीज़ा कम जारी करता है तो उसके प्रभाव भारत पर क्या पड़ेंगे और कनाडा पर क्या पड़ेंगे, और जो कारण क्या है, इन्होंने वीज़ा कम जारी करने का जो कारण है वो भी हमने यहाँ पर देख लिया है। आई होप आपको जो टॉपिक है अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और सारे वीडियोस आपको टाइम से मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। Have a good day, thank you.